सुदीप, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा, स्लिप ऑफ टंग नहीं है तो क्या लगता है आपको कि ये टैक्टिकल स्टेटमेंट है? टैक्टिकल स्टेटमेंट मैं इसलिए इसको कह रहा हूं क्योंकि एक होता है कि ठीक है बीजेपी को तो वोट नहीं देना है, लेकिन दूसरा एक नजरिया ये होता है कि बीजेपी के विरोध में ही वोट करना है। अगर बीजेपी के विरोध में ही वोट करना है तो इससे तो बीजेपी का नुकसान हो जाएगा, लेकिन अगर बीजेपी के लिए उतनी नफरत नहीं रही तो जाहिर तौर पर एक प्लेयर असदुद्दीन ओवैसी भी हैं जो कि पांच विधानसभा की सीटें जीत चुके हैं। अगर मुसलमानों का रुख उधर भी होता है तो जाहिर तौर पर महागठबंधन का नुकसान होगा। और आपको बेहतर पता है कि किस तरीके से नीतीश कुमार ने, तेजस्वी यादव ने उनके खिलाफ हाल के दिनों में बयान दिए हैं।
देखिए, जैसे मैंने पहले भी कहा है, जिसने भी आतंकवादियों को जी लगाया है उसकी आप परिस्थिति भारत देश में देख सकते हैं, दिग्विजय सिंह से लेके नीचे तक आप समझ सकते हैं। बीजेपी अगर इस तरह से करने जा रही है, अगर उसी लाइन पे जा रहा है जिसे वो कल तक स्यूडो सेकुलर कह रहे थे, तो बीजेपी के लिए ये टफ होगा, क्योंकि जो वहां पे ऑलरेडी खिलाड़ी है महागठबंधन के, वो आपसे पहले से हैं और बड़े खेल मांझे हुए खिलाड़ी हैं और बड़ी गहरी पेट, पेट है। तो अब इस किस परिस्थिति में उन्होंने बोला ये उनसे ही पता चले तो प-, समझ में आएगा कि क्यों बोला। तंज था या कोई ब-, पस-, पसमंदा का ब-, वोट लेना इसलिए बोला, क्योंकि देखिए अगर आप क्षेत्र में जाएंगे और देखेंगे तो मुझे ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा है कि मुसलमानों का वोट बीजेपी के तरफ आ रहा है। कुछ महिलाओं का, कुछ व्यक्तियों का आ सकता है, वो भी तीन तलाक के कारण, परंतु कोई ऐसा चंक, कंसिडरेबल चंक आ जाए वोट, ऐसा दिखता तो नहीं है और पिछले तीन चार इलेक्शन में नजर नहीं आया है। और जैसा कि हमने बोला कि आप बीजेपी अब जिस
नहीं सुदीप, सुदीप, सुदीप मैं ऐसा इसलिए पूछ रहा हूं कि पिछले दिनों गुलाम गौस हैं, jduu के एमएलसी हैं, उन्होंने ये कह दिया था, बयान दे दिया था कि अभी, अभी तक किसी पीएम ने गरीब, पिछड़ा, दलित और मुसलमानों की बात नहीं की है। अब आप समझ लीजिए कि ये पीएम है वो तो बात कर रहे हैं, पसमांदा मुस्लिम्स के अपलिफ्टमेंट की बात कर रहे हैं, और उस समय ज-, ध्यान रखिए ये jduu के एमएलसी थे और राष्ट्रीय जनता दल को ये बात बहुत नागवार गुजरी थी। अब सवाल ये उठता है कि जिस पासमांदा मुस्लिम्स के इनकैशिंग की बात, उनको रिझाने की बात, साधने की कोशिश उत्तर प्रदेश में हमने देखा है, तो हमें, मैं इसलिए इस संदर्भ में आपसे सवाल पूछ रहा हूं कि चूंकि देखिए सियासत में तो जीतना बेहद जरूरी होता है, अब सवाल ये उठता है कि 40 सीट जिसमें कहा जाता है 15 सीट पे उनका सीधा प्रभाव है, तो इसलिए बीजेपी थोड़ी अपनी स्टैंड को डाइल्यूट कर रही है क्योंकि उसकी सियासी मजबूरी है। मैं इस संदर्भ में आपसे पूछ रहा था, वोट भले ही इनको ना मिले लेकिन ट्रायंगुलर हो जाए तो इसका फायदा तो इनको होगा।
देखिए, अब्दुल कलाम आजाद को राष्ट्रपति बनाया था, वो बनने लायक भी थे, उनको जी कह देंगे तो समझ में आता है, परंतु अतीक अहमद ऐसे माफिया को जी कहने से मुझे समझ में नहीं आ रहा कि बहुत बहुत ज्यादा होगा। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का जब से नरेंद्र मोदी का उदय हुआ है, एक चीज उनके स्ट्रैटेजी में देखेंगे, जिस वोट से वो पिछला इलेक्शन जीतते हैं उसी वोट पे वो निर्भर नहीं करते हैं, वो कोई ना कोई नया वोटर ग्रुप को ऐड करते रहते हैं। ये तो माइंडसेट है और ये बहुत श्रूड माइंडसेट है एज ए पॉलिटिशियन, और पॉलिटिशियन को आप जानते हैं श्रूड होना भी चाहिए, वरना पॉलिटिक्स नहीं चलेगा। तो पसमंदा का तो कोशिश कर रहा है, आपने देखा होगा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का भी एक राष्ट्रीय मुस्लिम मंच करके बना था, परंतु अगर आप पिछले एक महीने का स्टेटमेंट देखेंगे दत्ता साहब का, तो उन्होंने साफ बोला ना ना हम कुछ अधिक कोशिश कर रहे हैं ना मैं कम कोशिश कर रहा हूँ, हर समाज से जोड़ने का कोशिश कर रहा हूँ, वो भी एक भारत के नागरिक हैं, वो भी हमसे जुड़ सकते हैं। परंतु बीजेपी राष्ट्रीय, बीजेपी पॉलिटिकल पार्टी है, ये कोशिश करेगा, परंतु अतीक अहमद को जी करके अगर इनको लग रहा है कि उनको कोई वोट मिलेगा तो ये मुझे कहीं ना कहीं ये नहीं हो रहा है। क्योंकि आप देखिएगा बीजेपी में आज किसकी वर्चस्व है, जो हिंदुत्व की प्रकाष्ठा पे है, वो चाहे योगी जी हो, हिमंत बिस्वा शर्मा हो, इन दोनों का अगर कंपेयर करेंगे बीजेपी के और नेता से, आप मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री से करेंगे, और धामी जी को भी चुनाव के समय में ये स्टैंड लेना पड़ा था कि मैं मज-, इलीगल मजार हटाऊंगा, इसीलिए बीजेपी के लिए टफ होगा। अब Samrat Chaudhary जी कुछ नया करने की कोशिश कर रहे हैं तो वो समय इतनी बड़ी नहीं है और वो एक बहुत लंबा प्रोसेस होगा और इतने जल्दी में नहीं होगा। और अगर ये सचमुच उनका इंटेंशन है तो ऐसा ना हो कि महंगा पड़ जाए।
मनीष जी, मैं अब आपके पास सीधा आ रहा हूं, बस और दो लाइन में जवाब चाहूंगा। कई बार ये रणनीति का हिस्सा होता है कि पार्टी दो स्वर में बात करती है, ऐसा इसलिए क्योंकि ये 2014 में तीनों पार्टी मुख्य पार्टी अलग-अलग लड़ी थी। 2019 में आप JDU के साथ थे, 40 में उनचालीस सीटें जीतने में कामयाब हुए थे। इस बार पहली बार है कि आपके खिलाफ JDU और rjd एक साथ है। क्या आप मान रहे हैं कि 40 सीट में पिछला वाला परफॉर्मेंस दोहराना मुश्किल काम है, इसलिए ये थोड़ा सा स्टैंड डाइल्यूशन हो सकता है, ये वजहें हो सकती हैं?
नहीं देखिए, मैं तो सवाल सीधे फिर से वापस उछाल दूंगा आप ही की तरफ कि अगर आप लोगों को, कि आप लोग को देखते हैं ना, आप लोग को अगर लगता है कि नीतीश जी आज भी प्रासंगिक है, उनके पास वोट, क्योंकि पांच चुनाव, तीन विधानसभा के और फिर एमएलसी के चुनाव तो बिहार ने देख लिए, उसके परिणाम भी आए वो भी देख लिए, तो अगर आप लोगों को लगता है कि नीतीश जी आज भी प्रासंगिक है और वो वोट बैंक अपना जो उनका था उसको वो ट्रांसफर करवा ले पा रहे हैं, अगर रिजल्ट ऐसा आ रहा है तो मुझे लगता है कि बीजेपी को नुकसान होगा।
हाँ, ठीक,
और अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं नीतीश जी के पास अब कुछ बचा नहीं, प्रासंगिक नहीं रह गए हैं, तो और मोदी जी की भी अगर लोकप्रियता घट गई है पहले से, बढ़ी नहीं है।
भार, भार, भारती जी आप जवाब दें, टा, टाइम कम है, आप जवाब दें प्लीज।
तो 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 मुझे लगता है कि शायद बीजेपी को नुकसान होगा, ऐसा कहीं कुछ नहीं है। नीतीश जी प्रासंगिक रहे नहीं और हम लोगों ने देख लिया है, पूरी तरीके से आजमा लिया है।
पंकज जी,
भारती जी आप बोले, आप मनीष जी जवाब देने दीजिए इनको, टाइम कम है प्लीज।
नीतीश जी वोट ट्रांसफर करवा नहीं पा रहे rjd के तरफ।
हाँ
पंकज जी, पहली बार स्वतंत्र भारत में शिक्षा बजट में कटौती करने वाली नरेंद्र, माननीय नरेंद्र मोदी जी की केंद्रीय सरकार, जो, जो, जो सरकार और अपने सेना को, मनीष जी जब आप बोल
बिहार में यह बात अच्छा नहीं लगता है भारती जी। अरे जो लोग भी सुन रहे होंगे ना, वो वो बेकार
ये
रहे थे तब
एक अच्छी बातें
जवाब देने
मैं आपको
कही।
दीजिए, जवाब देने दीजिए मनीष जी, बस टाइम कम है।
इंटरप्ट नहीं कर रही थी, आप इस आदत को सुधारें।
हाँ हाँ बोलिए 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 भारती जी,
मैं, आप जब बोल रहे थे मैं नहीं बोल रही थी।
आप बोलिए प्लीज प्लीज।
तो वो आने वाले समय में कितने बेरोजगारों को नरेंद्र मोदी जी ने रोजगार दिया, इसका आंकड़ा पेश करें।
नहीं नहीं, मैंने इसीलिए कहा भारती जी ना कि शिक्षा पर आप बोल रही है तो अच्छा नहीं लग रहा है बिहार में।
अदानी पे सवाल उठाने पे भारत के सांसदों की सांसदी जाती है। सामने है चौबीस, चौबीस सामने है। और सबसे बड़ी बात, अगर इनको डर नहीं है अपने वोट बैंक के खिसकने का, तो फिर इतना ये तड़प क्यों रहे हैं? जब तक ये जिस राज्य में होते हैं, सत्ता में होते हैं, सारी चीजें फील गुड कर रही होती है। जब ये सत्ता से बाहर होते हैं तो तमाम चीजों का नजरिया बदल जाता है। आने वाले 24 में नरेंद्र मोदी, माननीय नरेंद्र मोदी जी के वही हालात होंगे।
अरे सत्ता में जब हम साथ थे तो आप भी तो नरेंद्र मोदी जी की तारीफ करती थी।
कुछ ही दिन बाकी है, तो यही आशीर्वाद लेके आए थे ना ट्रंप को, ट्रंप
अरे नीतीश
भारती जी, भारती
को यही
जी खुद कहते थे
जी, भारती
आशीर्वाद लेके आए थे ना
ना,
जी माफ करिएगा, समय कम है, आपकी
छप्पन इंच सीना
नीतीश
बातों को समझ
लेके।
जी खुद कहते थे कि।
लिया, आपकी बातों को समझ लिया और ये सही बात है कि अब चुनाव के बहुत कम दिन शेष रह गए हैं, अब कह लीजिए एक साल से भी कम समय रह गया है, तो जाहिर तौर पर अभी कई सियासी घटनाक्रम देखने को भी मिलेगा और इस तरह के ऐसे स्टेटमेंट्स भी सुनने को मिलेंगे जो चौंकाने वाले होंगे और ये सवाल पूछने को मजबूर करेंगे कि आखिरकार ये पार्टी अपने स्टैंड को डाइल्यूट वाकई कर रही है या उस, उसको देखने का नजरिया सही नहीं है। कई ऐसे तरह के सवाल देखने को मिलेंगे क्योंकि कल तक जो साथ थे वो दोनों एक दूसरे के विरोध में खड़े हैं।